दिन भर ऑफिस में काम करने के बाद तेजस्वी यादव के घर जाने का वक्त होता है और तब तेजस्वी यादव कहते हैं कि आज मछली मार्केट से होते हुए हम घर चलेंगे, मतलब कि जायजा लेंगे कि मछली मार्केट में क्या हो रहा है, मछली मार्केट की व्यवस्था क्या है। वो सीधे विश्वेश्वरैया भवन के सामने जो नया फ्लाईओवर बन रहा है उसके नीचे जो मछली बेचने वाले लोग रहते हैं उनके पास चले जाते हैं। शाम का वक्त हो चुका था, अंधेरा चढ़ चुका था और तेजस्वी वहां गाड़ी में से उतरकर आम लोगों से बातचीत करने लगते हैं। आम लोग वहां पर कहते हैं कि सर, जब हम इको पार्क वाले रैन बसेरा में सोने जाते हैं तब वो पूरा का पूरा फूल रहता है, हम लोगों को जगह ही नहीं मिलता। तेजस्वी तुरंत वहीं खड़े खड़े कहते हैं कि फोन मिलाइए। वहां पर फोन को स्पीकर पर किया जाता है और उसके बाद तेजस्वी यादव अधिकारी महोदय से बातचीत करते हैं। Tejashwi Yadav on the spot फैसला करते हैं, कहते हैं कि यहां पर अस्थायी आश्रम बनवा दीजिए, इको पार्क वाला फूल रहता है, ये लोग सो नहीं पाते। वो बताते हैं कि जो नया वाला मछली मार्केट हम लोगों ने बनवाया था उसी मछली मार्केट की बात है और लगभग 50 लोग हैं जिन लोगों के पास सोने की कोई जगह नहीं है। लोग वहां पर हाथ जोड़े खड़े रहते हैं और कहते हैं कि पुल के नीचे हमको सोना पड़ता है। आगे हम इसी बारे में आगे आपको पूरी जानकारी देंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। तेजस्वी यादव आजकल अलग हटकर थोड़ा काम कर रहे हैं। अलग हटकर काम करने का मतलब कि वो अचानक कभी रात को कंबल बांटने सड़क पर निकल जाते हैं, आम जनता से बैठकर उनसे बातचीत करते हैं, उनको पता चलता है कि वाकई में जमीन पर क्या हो रहा है। कल पूरे दिन ऑफिस में काम करने के बाद अचानक से तेजस्वी यादव मछली मार्केट में पहुंचते हैं। मछली मार्केट में पहुंचने के बाद तेजस्वी यादव की मुलाकात वहां पर तमाम जो मछली बेच रहे थे उन लोगों से होती है। वहां पर जब उन लोगों से मुलाकात होती है तब वे लोग तेजस्वी यादव से हाथ जोड़कर कहते हैं कि हम लोगों को ऐसी ऐसी समस्या है, इको पार्क वाला जो रैन बसेरा है वो रैन बसेरा फूल हो जाता है, हम लोगों को वहां पर सोने की जगह नहीं मिलती। तेजस्वी वहां पर तुरंत फोन मिलाते हैं। फोन वहां पर चूंकि स्पीकर पर रहता है, हर लोग बात सुनते हैं कि क्या बातचीत हो रही है। तेजस्वी यादव कहते हैं कि हम ऑफिस से निकलते निकलते उधर से और चीजों का जायजा लेकर जाएंगे, लेकिन फिलहाल हम मछली मार्केट में हैं। जो विश्वेश्वरैया भवन के पास हमने मछली मार्केट शुरू कराया था, वहां के लोगों को रहने के लिए जगह नहीं है। तेजस्वी कहते हैं कि अस्थायी तौर पर एक आश्रम की व्यवस्था कीजिए, क्योंकि इको पार्क वाला रैन बसेरा फुल हो जाता है, इन लोगों को वहां पर जगह नहीं मिलती। इसके बाद तेजस्वी यादव उन्होंने एक दिन पहले जिन जिन रैन बसेरों का दौरा किया था इसके बारे में पूछते हैं। अधिकारी महोदय कहते हैं कि आपके कहे अनुसार सारी व्यवस्था हो चुकी है, आप जो चाहते थे उसी के मुताबिक वहां पर काम कर दिया गया है। इसके बाद तेजस्वी यादव आगे एक और अधिकारी से फोन पर कहते हैं कि हम जाते जाते वहां पर मिल लेंगे, जुल लेंगे, वहां पर देख लेंगे, चूंकि घर जाएंगे तो उसी रास्ते से जाएंगे, तो हम जाते जाते एक बार जायजा ले लेंगे, उसकी समीक्षा कर लेंगे। अब आप सोचिए कि अगर उप मुख्यमंत्री कहे कि हम मछली मार्केट में हैं और इसके बाद हमने कल जहां दौरा किया था और आप कह रहे हैं कि वहां पर काम सब चकाचक हो गया है, उसका फिर से अभी तुरंत जाते हैं और दौरा कर लेंगे, तब अधिकारी गलत कैसे कर सकता है? मतलब कि अधिकारी के मन में इस बात का डर रहेगा कि उप मुख्यमंत्री तुरंत वहां पर पहुंच जाएंगे। तेजस्वी यादव दिन भर ऑफिस में काम करते हैं, जो वहां पर ऑफिस का काम होता है उसको निपटाते हैं। इसके बाद ऑफिस से दिन भर काम करने के बाद शाम के वक्त वो अचानक मछली मार्केट पहुंच जाते हैं, वहां पर हाथ जोड़कर सामने मछली वाले खड़े हो जाते हैं। तेजस्वी यादव को बताते हैं कि उनकी समस्या क्या है, उनके पास सोने के लिए जगह नहीं है। तेजस्वी वहां पर तुरंत फोन मिलाते हैं और उनके समस्या का समाधान दिलवाते हैं। फिलहाल तेजस्वी यादव का मछली मार्केट में जाना, उसके एक दिन पहले रात को रैन बसेरों का दौरा करना, वहां पर आम लोगों से मिलना जुलना, कल मछली मार्केट में मछली बेच रहे लोगों से बातचीत करना, उनसे संवाद स्थापित करना, कहीं ना कहीं एक अच्छा और सराहनीय कदम है। लगता है कि आगे सकारात्मक सुधार होगा, क्योंकि जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उनके मन में इस बात का डर रहेगा कि अगर काम नहीं होगा तो मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री कब वहां पर पहुंच जाएंगे जायजा लेने, इसका कोई ठिकाना नहीं है। फिलहाल तेजस्वी यादव जो काम कर रहे हैं, इस पर आपकी राय क्या है, आपकी प्रतिक्रिया क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो तमाम जानकारी, जो कुछ अपडेट आएगा जनता जंक्शन के माध्यम से आप तक हम पहुंचाएंगे। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।